Hello friend, welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज का हम जो सेशन शुरू करने जा रहे हैं वो सेशन है हमारा प्रीवियस ईयर 2018 का Home Science का पेपर। अगर इन Home Science के पेपर की बात करें तो ये एलटी ग्रेड का पहला फर्स्ट पेपर है जो पहली बार कराया गया था। अगर Home Science के पेपर में एक और खासियत है कि ये आयोग के द्वारा कनेक्ट किया जाता है, यानी आयोग ही इसको कराता है, तो ये सबसे खास है। चलिए तो आज दीप महोत्सव यानी दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सभी के लिए तथा आप सबके जीवन में ही इसी तरह प्रकाश बना रहे। उस शुभकामनाओं के साथ हम शुरू करते हैं आज का सेशन जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर इसके PDF की बात करें तो वो हमारे telegram channel पर आपको सिलेबस तथा पैटर्न जीआईसी की तैयारी की उससे टाइटल से डाल दिया गया पूरा पेपर। यहाँ पे हम जीएस के क्वेश्चनों को भी टच नहीं करेंगे, केवल और केवल Home Science के क्वेश्चनों को देखेंगे। अगर आप कमेंट बॉक्स में डालेंगे कि जीएस के क्वेश्चन भी कराए जाए तो कराए जाएँगे। चलिए इसके आप पैटर्न की बात कर लेते हैं, क्योंकि इससे पहले भी हम कर चुके हैं इसके पैटर्न की बात, बट पेपर शुरू होने से पहले पैटर्न बात करना आवश्यक है। तो देख लेते हैं क्या-क्या खास होता है। जो आपके आगे ये पेपर है आप देख ही पा रहे हैं ये किसका है, गृह विज्ञान का है, 2018 का है। और बात करें यहाँ पे देखिए ये दो पार्टों में है। अगर इसके पहले पार्ट की बात करें तो सामान्य अध्ययन के कितने एक, एक से लेकर तीस प्रश्न है, यानी प्रश्न संख्या एक से तीस तक है सामान्य अध्ययन। अगर गृह विज्ञान की बात करें तो प्रश्न संख्या इकतीस से डेढ़ सौ तक है, ठीक है। जो कितना है इकतीस से डेढ़ सौ तक, यानी एक सौ बीस आपको एक सौ यहाँ पे जो है आपको क्या है कि एक सौ बीस क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के होंगे, ठीक है। 120 किसके होंगे आपके Home Science के, जबकि 30 क्वेश्चन किसके होंगे आपके जीएस के। तो इस तरह से आपका जो पूर्णांक बनेगा वो डेढ़ सौ का बनेगा। यहाँ पे है भी कि क्या है कि डेढ़ सौ का पूर्णांक होगा। और समय अवधि की बात करें तो दो घंटे में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन करने होंगे। तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ याद रखनी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है तथा इस परीक्षा को और भी इम्पोर्टेंट बनाती है, वो हमारी वन थर्ड की मार्किंग। यहाँ पे लिख रहा है, यहाँ पे प्रश्न उत्तर पत्रक में उम्मीदवार द्वारा दिए गए गलत उत्तर के लिए दंड दिया जाएगा। तो यानी एक तिहाई क्या है इसमें दंड का प्रारूप है, या एक तिहाई दंड के रूप में काटा जाएगा, ये निश्चित है। तो यहाँ पे हम देख ही पा रहे हैं कि क्या है, यहाँ पे वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है, तो ये अपने आप में एक विशेष हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना Home Science का सेशन, और जिसमें हम क्या करेंगे 120 क्वेश्चनों को देखेंगे। क्योंकि 120 क्वेश्चनों को इसलिए देखेंगे क्योंकि अगर हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं देखते और डायरेक्ट तैयारी करते हैं तो लेवल का पता नहीं पड़ता।
लेवल इसका जो है आपका, हम बता दें कि जो इसका जो लेवल है वो आप देख ही पा रहे होंगे। जब हमने टीजीटी पीजीटी शुरू किया था तब हमने कहा था कि हम नेट को टच नहीं करेंगे, बट अब हम कहेंगे कि हम नेट के previous year question को लगाएँगे और तथा आपको प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस पेपर सारे लगा देंगे, चाहे वो नेट के हों, चाहे वो टीजीटी के हों, चाहे वो पीजीटी के हों, क्योंकि इसमें दोनों का कॉम्बिनेशन चलेगा तो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसके पेपर का कहीं इस तरह कुछ क्वेश्चनों का आपका यूजीसी को टच करेगा तो कुछ का पीजीटी और टीजीटी को टच कर रहा है। तो यहाँ पे हम आपको जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है वो इतनी करा दिए जाएँगे, इतनी प्रैक्टिस करा दी जाएगी कि आपको खुद ही कहेंगे कि बहुत क्वेश्चन हमने कर लिए, क्योंकि ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं बचेगा जो Home Science से हो और उस चीज़ की previous year question paper ना कराए जाए। ठीक है, तो Home Science के ऑल ऑल जो एग्जाम है उनके भी हम एमसीक्यू टाइप क्वेश्चनों को आपको करा देंगे, प्लस आपका यूजीसी का जो है वो भी कंपलसरी है कराना, प्लस उसके बाद भी हम प्रैक्टिस सेटों को लगवा देंगे, वो भी एमसीक्यू टाइप से। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज के क्वेश्चनों की श्रृंखला, जिसमें काफ़ी अहम महत्वपूर्ण है क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे साफ साफ जो क्वेश्चन है आपका यूजीसी को टच कर रहा है, यानी यूजीसी की पैटर्न को फॉलो कर रहा है। आपको बताते जाएँगे कि कहाँ कौन से पैटर्न को ये फॉलो कर रहा है, तो इसलिए हमें इसमें क्या है सारे पैटर्नों को लेकर चलना है, क्योंकि काफ़ी आपको पता है कि क्या है कि जो टीजीटी पीजीटी में रह गए विद्यार्थी एक एक और दो दो नंबर से वो इसे की कमर तोड़ने के लिए बैठे हैं, यानी इसमें भर्ती ही लेनी ही लेनी है उन्हें। तो ये जन ये आपका जनवरी में आ जाएगा एग्जाम, तो आज से ही आप क्या करें कि आज से ही दीपावली वाले दिन से ही सोच लें कि आप इसकी तैयारी में अपने आप को समर्पित करेंगे, यानी इसकी तैयारी में आज से ही आप लग जाएँगे। तो पहला देखिए, टायलिन की क्रिया के द्वारा कार्बोहाइड्रेट पाचन क्रिया की प्रक्रिया का सही क्रम दीजिए। तो यहाँ पे जो सही क्रम होता है उसका, तो पहला होता है आपका बायले, आपका है बॉयलर स्टार्च, ठीक है। दूसरा जो होगा आपका वो होगा आपका सेलुलर स्टार्च, और यहाँ पे तीसरा जो होगा वो होगा आपका एराइथ्रोडेक्स डेक्सट्रिन, ठीक है। आपका जो चौथा बनेगा वो बनेगा आपका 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 एक्रोडेक्सट्रिन, ठीक है। अब बचा पांचवा, तो पांचवा जो रह गया वही होता है, यानी आइसोमाल्टोज। तो इस तरह से जो इसका पैटर्न बनेगा, यानी जो इसका राइट आंसर होगा वो हमारा होगा बी। आपको बता दें कि आयोग सीधे और सीधे जो एल टी ग्रेड की भर्ती है उसमें सीधे ही सीधे क्या होता है, जो परीक्षार्थी उत्तीर्ण हो जाते हैं उनके नाम आ जाते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपकी आंसर की नहीं जारी की जाती, ठीक है। तो बहुत जल्दी रिजल्ट आता है क्योंकि आंसर की जारी नहीं करनी है, किसी भी प्रकार की आपत्ति नहीं लेनी है, तो रिजल्ट भी बहुत जल्दी आ जाता है। तो चलिए देख लेते हैं सूची वन, सूची टू। और यहाँ पे देखिए कि पहला है आपका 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 है ल्यूकोसिन। ल्यूकोसिन किसमें पाया जाता है? गेहूँ में। आपका है माए एम्बुल आपका एल्बुमिन, तो ये किसमें होता है? हमारा मांसपेशी में। आपका है लैक्टे एल्बुमिन, तो ये होता है दूध में, क्योंकि लैक्टे से बना है इसलिए दूध में होता है। आपका है सीरम, तो ये हमारा जो पाया जाता है वो पाया जाता है आपका लिम्फ में। तो इस तरह से जो कूट बनेगी वो हमारी होगी यहाँ पे बी वाली, ठीक है। तो एक का चार यानी गेहूँ में पाया जाता है, आपको पता है। बी का एक, तो यहाँ पे जो कूट बनेगी वो बनेगी बी। नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे सूची वन है और सूची टू है, पौष्टिक तत्वों की सूचियों से आपस में मिलाना है, ठीक है। तो कमी से होने वाले लक्षणों में मिलाएँ तथा और नीचे दिए गए कूट को सही प्रयोग करें। तो यहाँ पे आपका है टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल क्या है आपका? तो यहाँ पे जो टोकोफेरॉल है वो हमारा है आपका एंटी स्टेरिलिटिक कारक, ठीक है। फिर उसके बाद देखते हैं कैल्सीफेरॉल, तो ये होता है आपका एंटी के आपका एंटीरेक्टिक कारक। अब यहाँ पे आते हैं आपका एक्वाराइल, तो एक्वाराइल क्या है आपका? वो है एंटी न्यूरिक कारक। और आते हैं रेटिनॉल, तो रेटिनॉल को बोलते हैं एंटी जेरो फेथेलिमिक कारक। तो यहाँ पे जो कूट बनेगी उसको भी हम देख लेते हैं कि कौन सी बनेगी, यानी एक आपका रह जाएगा ए का थ्री और आपका बी का वन, ठीक है। तो ए का थ्री और बी का वन, तो हमें यहाँ पे मिल रहा है डी में, तो राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो प्रसव के पश्चात या प्रथम तीन दिन तक स्रावित होने वाला तरल कोलेस्ट्रॉल कहलाता है। दूसरा कथन है कि इसमें क्या है, प्रोटीन की उच्च मात्रा होने के कारण आपका ग्लोब्यूलिन की उपस्थिति है। तो जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा दोनों, यानी दोनों ही कथन ये सत्य हैं। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो यहाँ पे विकास का सिद्धांत नहीं पूछा जा रहा है, तो क्या है आपका विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होता है, ये नहीं है। विकास क्या है, सामान्य से विशिष्ट की ओर अग्रसर होता है, तो इसने नहीं पूछा है तो ये हो जाएगा। विकास प्रतिमान की भविष्यवाणी नहीं की जा सकती, जबकि विकास प्रतिमान की भविष्यवाणी की जा सकती है, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो क्या आ, के विकास को देखकर ही पता पड़ जाता है कि कितना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो रकूट बनेगी वो बनेगी हमारी ए और थ्री। खेल के पुनरावृत्ति के सिद्धांत के प्रवर्तक थे, तो ये थे स्टेनलो हॉल।
ठीक है, खेल की पुनरावृत्ति के समर्थक। मेडुला की उपस्थिति किसकी विशेषता है? तो वो हमारी ऊनी की, ऊनी रेशा की। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया टीजीटी पीजीटी में। देखिए अभी के जो क्वेश्चन थे वो आपके किसके थे? यूजीसी नेट के थे, यानी पेयर्स बनाना। ठीक है, अभी जो जो क्वेश्चन आपको मंडुला दिख रहा है ये कहाँ का है? आपका पीजीटी का है। अभी के जो टीजीटी था पीजीटी था उनमें क्वेश्चन जो आए हैं वो भी हम आपको बताते जाएँगे कि ये वाले क्वेश्चन आए हैं। इसीलिए हम आपसे कह रहे हैं कि अब तक Home Science के जितने भी एग्जाम करा दिए गए हैं, चाहे वो एलटी हो, चाहे आपका डीएसएसबी हो, कुछ भी हो, तो Home Science से संबंधित आपको क्या है एमसीक्यू टाइप के सारे क्वेश्चन पेपर यहाँ पे कराए जाएँगे सॉल्व, तथा आपको प्रैक्टिस सेट भी यहाँ पे लगवाया जाएगा, जिसमें क्या होगा, क्वेश्चनों के आने की प्रबल संभावना होगी, ऐसा प्रैक्टिस सेट होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे फिर पेयर्स आ गया, यानी हमें यहाँ पे फिर कूट मिलानी है और अपना आंसर ढूंढना है। तो यहाँ पे आता है अवशोषकता, तो अवशोषकता किसमें क्या है? तो यहाँ पे है छिद्रों के द्वारा, छिद्र द्वारा द्रव्य को आकर्षित एवं आकर्षित एवं ग्रहण करना। ठीक है, तो इस तरह से है आपका है इलास्टिक रिकवरी। इलास्टिक रिकवरी क्या है? ये हो गया हमारा खिंचाव व तनाव ग्रहण करने के पश्चात अपनी मूल लंबाई में वापस आना। प्रतिस्कंदता आपकी होती है अत्यधिक दबाव के पश्चात अपने मूल आयतन में वापस आना। ठीक है, तो यहाँ पे लचीलेपन की बात की जाए तो ये हो जाता हमारा ए। ठीक है, बिना टूटे हुए मुड़ना, ये बहुत पूछी जाती हैं कूट। आपको हम क्या करेंगे, ऐसे शब्दों को कराएँगे जिनके अर्थ बहुत पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे क्या है, डी का वन, डी का वन कहाँ पर है? डी का वन, डी का वन दो में मिला है हमें, तो हमें क्या देखना है फिर बी का देखना है। तो बी की बात करें तो बी का क्या है हमारा, बी का हमारा फोर है। तो बी का फोर हमें किसमें है, बी का फोर इसमें मिल रहा है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे आप नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और ये हम बात करते हैं कपास क्या है, कपास के रेशे, यानी ये होता हमारे प्राकृतिक रेशे। ठीक है, ये हमें कहाँ से मिलता है, वनस्पति जगत से, क्योंकि कुछ इस तरह से पे-, पेड़ होता है वो जिस तरह से उसकी टहनियाँ होती हैं, जिस पेड़ की ज़्यादा लंबाई नहीं होती है, चार से पाँच फुट तक आपको मिल जाएगी। नॉर्मली इंसान इसे मतलब इस पे से कलियों में से फूल निकाल ले, यानी फूल में से ऊन निकाल ले, इस तरह से इसका होता है। तो ये इस तरह से इसकी, अ, होती है जो डिजाइन होती है, यहाँ पे इस तरह से इसमें ऊन पड़ी होती है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि इसका सही क्रम क्या है। तो अगर सही क्रम की बात की जाए तो इसका सही क्रम होता है हमारा, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कोई चीज़ हमें प्राप्त करनी है तो उससे संबंधित ऐंठन की बात करें, अगर निम्न की बात करें तो वो होती है जीरो से तीन ऐंठन प्रति इंच, तीन से सात ऐंठन प्रति इंच मध्य होती है। और अंतिम की बात करें, उच्च की बात करें तो वो सात से बारह ऐंठन प्रति इंच होती है। नेक्स्ट चलते हैं आपका जेस्टेशनल डायबिटीज है, गर्भावस्था में होती है। निम्न में से कौन सी यांत्रिक परसज्जा नहीं है? तो यांत्रिक परसज्जा नहीं है तो वो हमारी है सिलवट रोधी परसज्जा है, जबकि ये सभी यांत्रिक परसज्जाएं हैं आपकी। कैलेंडरिंग इस आपका है स्क्रोनाइजिंग, आपका है मोयरिंग, ये सभी क्या है आपकी यांत्रिक परसज्जा है, जबकि सिलवट रोधी परसज्जा क्या है आपकी रासायनिक परसज्जा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, जो ये PDF है वो हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था तो वो कब हुआ था? तो जो 24 दिसंबर 1986 को यानी 1986 को पारित हुआ। लागू कब हुआ ये भी बात याद रखिएगा, तो चौबीस वो लागू जब हुआ 1987 को, यानी एक साल पीछे सतासी को ये लागू हो गया, उन्नीस सौ सतासी को ये लागू हो गया। नेक्स्ट चलते हैं, सिलाई के धागे धागे सिलाई के धागे का गुण होना चाहिए, तो हाई फ्रैक्शन आपका है रेजिस्टेंस, ठीक है, इस तरह का गुण होना चाहिए। नेक्स्ट, शरीर का नाप लेकर विकसित किया गया पैटर्न, तो वो होता है ड्राफ्टिंग, ठीक है। इस पर हम क्या करते हैं कि ब्राउन कलर के पेपर से ड्रॉ करते हैं। एक साथ ही पोशाक जिस पर कोई बाहरी सजावट ना है तो वो हो जाएगी आपके रचनात्मक मूल्यांकन, ठीक है। तो बाहरी सजावट ना होने की पूछा गया है तो यहाँ पे क्या रहेगा वो रचनात्मक नमूना, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, कार्बोनाइजिंग है तो आपका है फिनिशिंग प्रोसेसेस, ठीक है। ये किस पे की जाती है तो याद रखना ये यूनी ऊनी रेशों के लिए है। क्या कार्बोनाइजिंग, कार्बोनाइजिंग क्या है आपका फिनिशिंग प्रोसेस है जो किस पर किया जाता है ऊनी रेशों पर। नेक्स्ट चलते हैं, ऊनी रेशों को जंतुजन्य यानी जंतुओं से प्राप्त होने वाला रेशा कहते हैं।
बैठने और खड़े होने की स्थिति में सुधार का संतुलन बनाने के लिए आवश्यक मांसपेशी है तो वह कंकाल पेशी, क्योंकि जिस तरह आपका क्या करते हैं उस पर हैंगर पे कपड़े लटके होते हैं और हैंगर क्या करता है, पूरे कपड़ों को साधता है, उसी तरह कंकाल मांसपेशी क्या करती है, हमारे पूरे शरीर को क्या करती है, संतुलित करके खड़ा करने का कार्य करती है। नेक्स्ट चलते हैं आपका आपका है अप्लाइड नंबर शब्द का प्रयोग किया जाता है तो आपका है मियोसिस में। रक्त कोशिकाएँ जो मोनो मोनोसाइड से छोटी होती हैं और जिसमें बड़ा केंद्रक पाया जाता है तो वो होती हैं आपके लिम्फोसाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका है रोसार्स इंक पॉट, यानी आपको कहते हैं इसका रोसार्स रोसार्स स्याही धब्बा, ठीक है। परीक्षण एक क्या है तो आप सबको पता है कि ये क्या था आपका प्रोजेक्टिव आपकी टीचिंग की थी, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा प्रक्षेपण तकनीक। शोध की रूपरेखा जो आसान आसान एवं अस्पष्ट होती है तो वो किसमें होती है? सारे शोध आपको आज से ही क्या होगा, रिसर्च आपको मतलब रिसर्च किन किन एरिया में होती है, रिसर्च के कितने टाइप है, यानी जितने भी क्वेश्चन रिसर्च से आपकी यूनिट एलटी में आ रहे होंगे उन्हें कराने की कोशिश जल्दी से जल्दी की जाएगी। तो शोध की रूपरेखा जो आसान एवं अस्पष्ट होती है तो वो होती है वर्णनात्मक शोध रूपरेखा। नेक्स्ट आपका है निदर्शन जो संभावित संभाव्यता निदर्शन रूपरेखा के अंतर्गत आता है तो वो होता है सुधार निदर्शन। नेक्स्ट देखिए, परिकल्पना जो दो चरों में अनुमानित संबंध नहीं बताती है कहलाती है तो वो कहलाती है आपकी टू ट्रायल हाइपोथेसिस, ठीक है, यानी तो द्विपक्षीय परिकल्पना। ये क्या है, दो चरों में अनुमानित संबंध नहीं बताती है कहलाती है तो वो कहलाती है दो आपका है द्विपक्षीय परिकल्पना, टू ट्रायल हाइपोथेसिस। नेक्स्ट चलते हैं। इस स्केल जिसे आपका है समय समेटेड स्केल भी कहते हैं तो वो हमारा कौन सा स्केल है जिसे समेटेड स्केल कहते हैं तो लिकर्ट स्केल।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका भूमि निर्माण नक्शा जो एक अनुपात एक आपका है यहाँ पे एक हज़ार माप पर तैयार किया जाता है, कहलाता है तो भूदृश्य योजना। नेक्स्ट चलते हैं, जब हड्डी तीन या अधिक टुकड़ों में टूटी हो तो यह कहलाती है, यहाँ पे आपको बताया जाएगा, तो आप थोड़ा सा धैर्य रखें। जब हड्डी तीन या अधिक टुकड़ों में टूटी हो तो यह कहलाती है, तो कहलाती है आपकी आपकी बहुखंड अस्थिभंग, ठीक है। तो यानी क्या है वो पूछ रहा है वो, अधिक टुकड़ों में टूटी हो तो आपकी क्या कहलाएगी, बहुखंड अस्थिभंग। अगर बात की जाए कच्ची अस्थिभंग की तो ये बच्चों की होती है, जब बच्चों की हड्डी टूट जाती है तब बोलते हैं। विषम अस्थिभंग, अस्थिभंग क्या होता है, कहाँ टूटी है यही पता नहीं पड़ता। जटिल अस्थिभंग की बात करें तो टूट कर दूसरी ही जगह घुस जाना, जैसे वो टूटी और क्या हुआ साइड में किसी और हड्डी में घुस गई जाकर, तो ये होता है आपका जटिल अस्थिभंग। तो I hope आज अस्थि का क्लियर हुआ होगा, अभी पट्टियाँ भी आपको क्लियर होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो अभी आपके आगे आ रहा है, तो आप क्या करें, बस देखें ध्यान से। ये PDF आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। पाँच वर्ष से अधिक आयु वाले बच्चों को कृत्रिम श्वसन की कौन सी विधि दी जाती है, तो वह हमारी सेफर, क्योंकि बच्चों को हम क्या रखते हैं, सेफ रखते हैं, तो याद रखना उससे बना सेफर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे अधिक मजबूत रेता है, रेशा है तो वो हमारा है नायलॉन। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि हम पिछली बार पढ़ा चुके थे कि आपका कौन सा रेशा जो है उसको कहा जाता है आपका, आ, उसको जो कहा जाता है वो कहा जाता है जादुई रेशा, ठीक है। तो ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। जब चावल अधिक पानी में उबाला जाता है तथा पानी को पसाया जाता है तब नुकसान होता है, तो तब नुकसान किसका होता है, तो वो हमारा बी कॉम्प्लेक्स का। नेक्स्ट चलते हैं, एक आपका रजोनिवृत्त महिला के लिए कैल्शियम की आरडीए होती है, तो वो हमारी होती है, यहाँ पे आरडीए की बात की जाए तो वो होती है हमारी यहाँ पे आपकी 600 मिलीग्राम दिन में। नेक्स्ट चलते हैं, गर्भावस्था के दौरान कौन सा हार्मोन जीआईटी के आमाशय की पेशियों की कार्यशीलता को कम करता है, तो वो हमारा रहता है आपका, आपका है एस्ट्रोजन।
सूक्ष्म अणु जो शरीर में बहुत जल्दी अवशोषित होता है या है तो वो है हमारा सूक्ष्म अणु, वो है हमारा मोनोसेक्राइड। और प्रोटीसेक्राइड क्या है? ये सेलुलोज और हेमी से हेमी सेलुलोज क्या है आपके प्रोटीसेक्राइड हैं, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं। आपका पीईएम का प्रथम सूचक है, तो पीईएम का प्रथम सूचक कौन है? तो वो है आयु अनुसार वजन कम होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीईएम का प्रथम सूचक है आयु के अनुसार वजन कम होना। नेक्स्ट चलते हैं। आपका है गतिशील संतुलन से तात्पर्य है प्रोटीन ऊर्जा का अनुपात का। ठीक है, किसका है? प्रोटीन और ऊर्जा अनुपात का। नेक्स्ट चलते हैं। अर्ध आवश्यक अमीनो अम्ल है तो वो है आर्जि आर्जिनिन। ठीक है, आपका आपका दूसरा और है स्टोडिन, ये अर्ध आवश्यक अमीनो अम्ल है। नेक्स्ट चलते हैं। बुने हुए कपड़ों में पाए जाने वाले लंबवत पारस्परिक संबंधित लूप निम्न में से किससे संबंध संदर्भित किया जाता है? तो आपके लूपों को किससे किया जाता है, ये बहुत पूछा जाता है, तो ये बेल से किया जाता है। कुछ इस तरह की क्या है, निटिंग डाली जाती है। नेक्स्ट चलते हैं। आपका है बंगाल के कत्था कढ़ाई में मुख्यतः इस्तेमाल होने वाली कढ़ाई है, तो वो हमारी रेनिंग कढ़ाई। ये क्या है? ये आयोग की तरफ से आंसर माना गया कई एग्जाम में, बट बुक जो कहती है वो कहती है बी। जब लंबे तंतु को क्या कहते हैं, ये बहुत पूछा गया है, अभी भी पूछा गया एग्जाम में टीजीटी में। तो लंबे तंतु को क्या कहते हैं? तो वो हमारा फिलामेंट फाइबर। आपका है ब्ले, आपका है ब्लेंडेड फाइबर में क्या होता है, इसमें क्या होगा कि इसमें दो तंतुओं को मिला दिया जाएगा। सपोज जैसे कपास प्लस रेशम, रेशम प्लस आपका ऊन हो जाएगा, इस तरह से। और ये होते हैं आपके मिक्स फाइबर।
नेक्स्ट चलते हैं आपका सिल्क विज्ञान को क्या कहते हैं, तो वो हमारा सेरीकल्चर। ठीक है, सिल्क उत्पादन को क्या कहा जाता है, सेरीकल्चर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। स्त्री की गर्भावस्था की अवधि संभवित होती है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि 280 दिन ना मिले तब आपको कहाँ जाना है, 270 पर जाना है। वैसे तो 280 दिन होती है। चार माह की अवस्था में आमतौर पर बालक का वजन तो ये दुगना हो जाता है। अगर बात की जाए चार माह या छः माह की तो बच्चे का वजन कितना हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, चाहे चार हो चाहे छः हो। अंडाणु परिपक्व होता है तो ये होता है 28 दिन में अंडाणु परिपक्व हो जाता है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ था, तो वो हुआ था 2 अक्टूबर 1952 को, यानी उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट चलते हैं आपका ऐसे ऐसे से तात्पर्य है सूक्ष्म जीवाणुओं को हटाना। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आ चुका है, याद रखिएगा। ये जो PDF है वो हमारे telegram channel पर पड़ी है, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बाल विहार यानी किंडरगार्टन प्रकार के पूर्व स्कूली कार्यक्रम की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो किंडरगार्टन पूछा गया है किसका है, तो वो फ्रोबल महोदय का। मारिया मॉन्टेसरी ने मारिया मॉन्टेसरी की की थी, याद रखना। जिसमें कैसे बच्चे थे जिन्हें हाथ के द्वारा क्या था, हाथ स्पर्श के द्वारा इन्होंने पढ़ाया था, यानी उनकी इंद्रियों का प्रयोग करते हुए जो अध्ययन ग्रहण कर सकते थे। ऐसे मूर्त मतलब इस टाइप के विशिष्ट विद्यार्थी थे इनके पास, मारिया मॉन्टेसरी के पास, क्योंकि ये खुद में क्या थी, पहली महिला लेडीज डॉक्टर थी। नेक्स्ट चलते हैं। जन्म के समय नवजात शिशु के रोने से क्या होता है, श्वसन क्रिया आरंभ हो जाती है, तभी वो जमीन पे आया हाई हा करता है। थॉर्न आपका थॉर्नडाइक का माध्यमिक नियम किससे संबंधित है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है सेकेंडरी लॉ। ठीक है, प्राइमरी नहीं सेकेंडरी पूछा जा रहा है, सेकेंडरी लॉ बतानी है, नियम बताने थॉर्नडाइक के। तो जो होते हैं ये तीन, तत्परता का नियम प्राइमरी है, अभ्यास का नियम प्राइमरी है और प्रभाव का नियम भी क्या है, प्राइमरी। यहाँ पे एक ही सेकेंडरी नियम है, वो हमारा बहुप्रतिक्रिया का नियम। तीव्र बुद्धि बालक का आईक्यू होता है, जो तीव्र बुद्धि बच्चे हैं उनका जो आईक्यू लेवल होता है वो 120 से अधिक होता है। नेक्स्ट चलते हैं।
वाइगोत्स्की है, आपका एरिक्सन है, प्याजे है और फ्रायड है। तो आपको पता है फ्रायड किसके लिए जाने जाते हैं? मनोसामाजिक अध्ययन के लिए। वाइगोत्स्की किसके लिए जाने जाते हैं? सामाजिक सांस्कृतिक अध्ययन के लिए। अब बचे प्याजे महोदय किसके लिए? तो वह संज्ञानात्मक विकास के लिए जाने जाते हैं। तो हमें क्या देखना है कि ए का दो और आपका क्या है, डी का क्या हो, डी का क्या है आपका एक, तो ए का ए का दो, ए का दो और डी का एक, तो डी का एक केवल एक ही जगह पे हमें मिल रहा है, तो हमारी जो कूट होगी वो रहेगी ए। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है एनुरेसिस व्यवहार में कौन सी आ, समस्या होती है? तो वो हमारी होती है बिस्तर गीला करना। नेक्स्ट चलते हैं, आपका social learning theory of personality संबंधित है, तो यहाँ पे किससे संबंधित है सोशल लर्निंग और एंड, एंड थ्योरी पर्सनालिटी? तो वह है अल्बर्ट बंडूरा से। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हमारा वर्णांधता है एक, तो वो क्या है? अनुवांशिक रोग है, क्योंकि ये तभी एक दूसरे ट्रांसफर हो जाता है। तो ये क्या है? वर्णांधता एक अनुवांशिक यानी आपका क्या है, आपका जेनेटिक्स आपका डिजायर से है। चलिए, पूर्वकालीन बालक के लिए प्रवेश परीक्षा पाठ्य पुस्तकें गृह कार्य को प्रतिबंधित करने की संस्तुति की थी, तो किसने की थी? तो वो था कोठारी आयोग ने की थी। नेक्स्ट चलते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मस्तिष्क अपने वयस्क भार का नब्बे प्रतिशत तक पहुँचता है जब बालक की आयु होती है, तो जब बालक की आयु कितनी होगी? पाँच वर्ष। ये आ चुका है अभी पीजीटी में, तो कब वो अपने मस्तिष्क का नब्बे प्रतिशत तक ग्रोथ कर लेता है? तो वो पाँच वर्ष तक। वंशानुक्रम यानी अनुवांशिकता का अणु है, तो डीएनए क्या है इसके, हाँ इसका अणु है। डीएनए से ही क्या होता है, आपके पेरेंट्स का पता चलता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पा, पाँच वर्ष का बालक कागज को कैंची से एक सीधी रेखा में काटने योग्य होते हैं, तो यह काटने योग्य है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि सीधी रेखा वो खींच लेता है, तो उससे किसका ज्ञान है? सूक्ष्म क्रियात्मक कौशल का, फाइन मोटर स्किल का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान यानी ऑपरेशन कंडीशनिंग थ्योरी या कहें उसका देखिए संकल्पना दी थी, तो क्रियात्मक अनुसंधान किसने दिया है? तो वो हमारा है स्किनर ने, जिसको ऑपरेशनल कंडीशनल थ्योरी भी बोलते हैं, ऑपरेंट कंडीशनल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका शक्ति यानी एम्पावरमेंट से आप किसे नियंत्रण करते हैं? तो हम ये किसी को नहीं कर सकते, तो उपयोग सभी यानी आपका संपत्ति धन।
नेक्स्ट चलते हैं, प्रसार शिक्षा के चरणों का सही क्रम बताइए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी भी आ चुका है आपके टीजीटी पीजीटी एग्जाम में। तो प्रसार शिक्षा के सही क्रम बताने हैं आपको, एक्सटेंशन एजुकेशन के शिक्षण के पूछे हैं तो टीचिंग के, तो आपको यहाँ पे याद रखना है आपका है जो राइट बनेगा वो कूट क्या बनेगी, एड्स, एट आपका एड्स। तो यहाँ पे हमने ये कूट बना रखी है A I D C K A S E, ठीक है। तो ये कूट आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो जाती है। तो ए से क्या बनता है यहाँ पे, अट्रैक्शन यानी ध्यान आकर्षित करना। आई से क्या बनता है यहाँ पे, अभिरुचि बनता है यानी अभिरुचि जागृत करना। फिर डी से जो बनता है डिजायर्ड बनता है यानी इच्छा होती है। के सी से जो रहता है वो रहता है कॉन्विकेशन रहता है। और अगर बात करें के की तो के से क्या है यहाँ पे कुछ भी नहीं है। के के बाद चलते हैं एस पर, तो एस पर है यानी आपका सेटिस्फैक्शन है यानी संतुष्टि है। फिर संतुष्टि के बाद फिर ए पर चलते हैं और ए को देखते हैं तो फिर एक्शन भी है। एक्शन के बाद फिर हम किस पे जाएंगे तो यहाँ पे क्या है, एक्शन के बाद एस और ई बचता है, तो एस और ई को हम क्या करेंगे, इसे छोड़ देंगे। यानी हमें क्या करना है कि वो पॉइंट देना है जो परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है। तो यानी ये वाला जो पैटर्न है यानी ध्यान आपके प्रसार शिक्षा के जो चरण है उन्हें क्रम से लगाना बहुत पूछा जाता है। तो जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। आपको बता दें कि इस PDF में जहाँ रेड से निशान लग रहा है वो अभी वो भी सही निशानों को लगाया गया। नेक्स्ट देखते हैं, महिला सशक्तिकरण निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना का मुद्दा था? तो वो पंचवर्षीय योजना थी पांचवी। आप दूसरी पंचवर्षीय योजना में बताएंगे कि कहाँ कौन सी फैक्ट्री यानी स्टील उत्पादन की फैक्ट्री कहाँ खोली गई थी। निम्न घटनाओं को कालाक्रम, कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो कालानुक्रम में क्या है घटनाएं वो हमारी, हाँ यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन कौन सी घटनाएं हैं। तो यहाँ पे हमने ईयर लिख रखा है, तो सेवाग्राम योजना 1921 आएगा। फिर आएगा जो आपका रहेगा मरतंडम परियोजना 1928, फिर रहेगा इटावा पायलट परियोजना 1948 और फिर रहता है गुड़गांव परियोजना 2000। तो इस तरह से जो हमारी कूट बनेगी वो हमारी रहेगी आपकी डी। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से कौन सा संचार में बाधा नहीं है? तो वो हमारा आयु समूह। सामुदायिक विकास किस संकल्पना से विकसित हुआ है? तो वो हमारा हुआ है प्रसार शिक्षा से।
ठीक है। सामुदायिक विकास की संकल्पना यानी कॉन्सेप्ट की देन है तो वो हमारी प्रसार शिक्षा, क्योंकि प्रसार शिक्षा आई उसके बाद हमारा सामुदायिक विकास आया। क्यों आया? क्योंकि ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। प्रसार शिक्षा किसके लिए है? समुदाय के व्यक्तियों के लिए है। नेक्स्ट चलते हैं। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, तो ये हमारी कैसी अनौपचारिक है। इस तरह की कोई भी स्कीम का नाम आ जाए तथा उसमें क्या हो कि आपको कोई भी टाइम टेबल फिक्स ना करी जाए, कोई भी समय ना दिया जाए और कोई भी मटेरियल ऐसा प्रोवाइड ना कराया जाए जिससे क्या हो गया आपको इंतज़ार और करना पड़े। नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे है कि प्रसार की विधि दी गई है, संपर्क का प्रकार भी दिया गया। गृह भेंट की बात करें तो ये व्यक्तिगत संपर्क है, दूरदर्शन की बात करें तो ये जनसंपर्क है, अगर बात करें संगोष्ठी की तो ये भी जनसंपर्क होती है, यानी सेमिनार भी लोगों के बिना संपन्न नहीं होती, मगर परिणाम प्रदर्शन ये व्यक्तिगत संपर्क नहीं होता। ठीक है, तो इसमें गलत पूछा गया है तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा टी। नेक्स्ट चलते हैं। प्रसार शिक्षण प्रक्रिया निम्न पाँच आवश्यक चरणों को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे चरण दिए गए हैं, उन्हें हमें सही चरण करना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, इन कूटों को देख लेंगे। पहला रहेगा स्थिति या एवं समस्या, दूसरा हो जाएगा उद्देश्य समाधान। ठीक है, प्रसार शिक्षण प्रक्रिया में पाँच आवश्यक चरणों को सही से क्रम से व्यवस्थित कीजिए, तो राइट आंसर रह जाएगा हमारा डी। नेक्स्ट चलते हैं। प्रसार राष्ट्रीय प्रसार प्रणाली किस वर्ष आरंभ की गई थी? तो उन्नीस सौ तिरपन को ये आरंभ की गई थी। निम्न में से कौन से सही नहीं है? तो वो हमारा है तीन, यानी विश्व पर्यावरण दिवस आपका क्या है, ग्यारह दिसंबर दिया है, जबकि विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक पाँच जून को मनाया जाता है। फिर है विश्व एड्स दिवस जो एक दिसंबर को मनाया जाता है। तो हमारा आंसर जो रहेगा वो रहेगा हमारा हमारा आपका ए। पोस्टर में ए बी सी का अर्थ है तो यह है आकर्षक, संक्षिप्त व स्पष्ट। ठीक है, ए बी सी का अर्थ है अट्रैक्टिव, ब्रीफ एंड क्लियर। नवीन प्रचलनों को सबसे बाद में अभिकृत करने वाले व्यक्ति को कहते हैं, तो आपका ले, आपका लेगार्ड। लेगार्ड ने क्या दिए, पाँचवें स्तर दिए हैं।
नेक्स्ट चलते हैं। ये PDF आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, विद ऐसे ही आंसर के साथ। अरस्तु मॉडल की संकल्पना प्रणाली में तो कितने मॉडल हैं, तो आपको याद रखना तीन मॉडल हैं, जिसको कहते हैं एस एस ए मॉडल। ठीक है, तो मानवीय अभिप्रेरणा सिद्धांत प्रतिपादित किया था तो वो किया था मैस्लो ने। ठीक है, मैस्लो के मांग का नियम भी इसको बोलते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, स्वच्छता संरक्षण एवं जल पूर्ति किस किसके कार्य हैं, तो वो है पंचायत के। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की अवधारणा किसके द्वारा दी गई, तो वो हमारा है बलवंत राय मेहता के द्वारा। प्रसार शिक्षा का सिद्धांत है करके सीखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अभी भी आपका टीजीटी में आया था। फ्लैश कार्डों की अधिकतम संख्या हो सकती है क्लास में, तो आपको सबको पता है कि 10 से 12 हो सकते हैं फ्लैश कार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रकार की प्रेक्षण तकनीकी में प्रेक्षण एक विशिष्ट लघु अवधि के लिए किए जाते हैं, तो वह हमें समय है प्रतिचयन प्रक्षेपण। पद विश्लेषण उपागम का प्रयोग किसके निर्माण में किया जाता है, लिकर्ट प्रकार का पैमाना। निम्न में से कौन सा डाटा सेट को दो बराबर हिस्सों में विभाजित करता है, तो आपका है आपका मीडियन। ठीक है, ये क्या करता है, दो बराबर भागों में बांट देता है चीज को। केंद्रीय प्रवृत्ति का मापक कौन सा नहीं है, तो ये सभी मापक हैं, वह प्रसार नहीं है कि क्योंकि मैथ में आता है रेंज। ठीक है, ये ये हमारे केंद्रीय यानी आपके measure of the central tendency का नहीं है, ये आपका एस डी एस डी जो आता है यानी उसमें से है, तो प्रसार नहीं है। निम्न में से कौन सा समग्र यानी पूर्ण के भागों की तुलना में उपयोग के लिए सबसे उत्तम है, तो वो हमारा है बार ग्राफ। ठीक है, तुलना करनी है, कंपैरिजन करना है तो इससे बहुत अच्छे से समझ में आता है। किसी समस्या का सोचना समझना अविदित उत्तर है, तो वो हमारा है परिकल्पना का। ठीक है, क्योंकि वो समस्या हम लेकर चलते हैं, वो समस्या जो हम डिजाइन करते हैं उसी को हम परिकल्पना बोलते हैं, और उसी को सोच कर समझना क्या है कि ये क्या है, परिकल्पना है, क्योंकि उसमें बिना सोचे हम एक कदम भी नहीं बढ़ते रिसर्च में। नेक्स्ट देखते हैं, आपके क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तथा ये काफ़ी इम्पोर्टेंट इसलिए भी है।
नेक्स्ट और देखिए आपका हाँ परिकल्पना हो गया। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा बैक्टीरिया क्षारीय पीएच में वृद्धि करता है? तो आपका है वाइब्रियो कोलेरा। ये क्या करता है? क्षारीय में वृद्धि करता है। नेक्स्ट देखिए आपका अपोषणीय पदार्थ जो भोज्य पदार्थों में उद्देश्यपूर्ण ढंग से मिलाए जाते हैं, फ़ूड आपका है एडिटिव। ई ई कोली है तो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो वो 1986 को पारित हुआ तथा लागू हुआ 1987 को। कौशल भारत कार्यक्रम किसने प्रस्तावित किया था? तो वो थे नरेंद्र मोदी जी ने प्रस्तावित किया था। निम्न में से कौन सा उपकरण उच्च मतलब उपकरण रक्तचाप मापने में काम आता है? तो आपका स्फाई आपका है इस, आपका स्फाइमोमैनोमीटर। अब की बार पूछा गया था कि वायु दाब को कौन नापता है, तो वो आपने देखा होगा टीजीटी पीजीटी में। भोजन नष्ट होने का कारण है उपयुक्त तो सभी, क्योंकि बैक्टीरिया हाँ खमीर और फफूंदी सभी भोजन को नष्ट करते हैं, खराब करते हैं। अधिकतर भोज्य पदार्थों को खराब करने वाले बैक्टीरिया विकसित होते हैं तो वो हमारे होते हैं उपयुक्त सभी में, यानी अम्लीय पीएच में, क्षारीय पीएच में, आपका न्यूट्रल पीएच में। आपका है बीसीजी का टीका बचाव करता है तो वो करता है क्षय रोग। क्षय रोग यानी तपेदिक रोग, क्षय रोग यानी टीबी रोग। और क्षय रोग की बात करें तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे एक चीज़ और आपको याद रख लेनी है कि आपसे पूछा गया था यहाँ पे क्षय रोग को ही क्या बोलते हैं, टीबी भी बोलते हैं, तपेदिक भी बोलते हैं, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, ड्रेसिंग के प्रकार हैं तो ए और बी यानी सूखी पट्टी और बी कहलाना चिपकने वाली, ना चिपकने वाली पट्टी। आपको बता दें कि सिर में कितनी कैसी पट्टी बांधी जाती है तो तिकोनी और लंबी पट्टी बांधी जाती है। कितनी पट्टियाँ बन सकती हैं तो दो पट्टियाँ बांधी जाती हैं, ये बात याद रखिएगा। सिर पर क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो नया जो कूट है सही वाली वो हमारी कार्बोहाइड्रेट चयापचय पर इंसुलिन का प्रमुख प्रभाव विभिन्न विभिन्न जातकों द्वारा आपके क्या होता है ग्लूकोज के उपयोग को घटाना है। नेक्स्ट चलते हैं, आपका दो सूची है और हमें क्या करना है, सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कीजिए। तो आपका जो बनेगा वो होगा मूल्य क्या है, मूल्य किसने दिए हैं, पारकर ने दिए हैं। काल सरलीकरण किसने दिया है, तो आपका किसने दिया है, मुडेल के परिवर्तन का वर्ग है।
निर्णय प्रक्रिया की बात की जाए तो ये हमारी होती है फॉलेट का सुझाव है और बजट किसका है वो हमारा है एंजल का। आपको बताना है कि जो एंजल का बजट है उसमें किस मद को नहीं रखा गया, ये बहुत पूछा जाता है, तो कमेंट बॉक्स में आप बताएँगे क्योंकि हमने पिछली प्रैक्टिस में आपको बहुत कराया था। निम्न में से कौन सी वृक्क की कार्यात्मक या संरचनात्मक, एक ही बात है याद रखिएगा, कार्यात्मक या संरचनात्मक, इसलिए इधर देख लीजिएगा प्रश्न आपकी है फंक्शनेबल, ठीक है। तो कौन सी इकाई है तो नेफ्रॉन है। ये अब की बार भी आपके टीजीटी में रिपीट हुआ है, काफ़ी रिपीट होता है ये क्वेश्चन। एफ एम एन तथा एफ ए डी ऐसे को एंजाइम है जो प्राप्त होते हैं, तो ये दोनों हमें किससे प्राप्त होते हैं, वो होते हैं राइबोफ्लेविन से। नेक्स्ट देखिए, आपका बोमेन कैप्सूल मानव शरीर के किस अंग का हिस्सा है, तो वो गुर्दे में पाया जाता है, ये इस कुछ सेफ का होता है, ठीक है। बोमेन कैप्सूल किस सेफ का होता है, कुछ इस सेफ का होता है, याद रखिएगा। एक एंजाइम जो मुख के अंदर सलाइवा में पाया जाता है तो वो होता है टाइलिन, जो लार में पाया जाता है सलाइवा में, ठीक है। पेप्सिन अमाशय में, इंसुलिन अग्नाशय में, और आपका है बाइल जूस बहुत पूछा जाता है, ये छोटी आंत में पाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, खाने की पाचन क्रिया संपन्न होती है तो वो हमारी होती है मुख में, ठीक है। ये पूछ रहा आरंभ होती है, ठीक है। खाने की पाचन क्रिया आरंभ होती है या प्रारंभ होती है तो वो मुख से अगर संपन्न होती है तो याद रखना यहाँ पे छोटी आंतों में। चले नेक्स्ट चलते हैं, आपका एड्रिनल ग्लैंड मानव शरीर में स्थित है तो वो हमारा गुर्दे के ऊपर। शरीर में खनिज लवण के प्रमुख कार्य हैं तो वो है सुरक्षा तथा नियमन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे। अगर बात की जाए कि इसमें खनिज लवण के कार्य हमने बोला सुरक्षा तथा निगमन है, बट यहाँ पे भी सुरक्षा पर ऊर्जा है, यह याद रखिएगा। शरीर निर्माण तथा ऊर्जा प्रदान करने वाला है तो वो हमारा प्रोटीन है, क्योंकि ये क्या करता है, शरीर में जो टूट फूट होती रहती है उसकी मरम्मत करता रहता है। निम्न में से किस हार्मोन को वसा उत्पन्न करने वाला हार्मोन भी कहा जाता है, तो वो हमारा इंसुलिन, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आपका निम्न कैलोरी, निम्न वसा, निम्न सोडियम, सामान्य प्रोटीन के साथ प्रस्तावित किया जाता है। तो यहाँ पे बस एक ट्रिक है जिससे ये पकड़ा जा रहा है, वो हमारा निम्न सोडियम। तो निम्न सोडियम हम देते हैं उच्च रक्तचाप में, जबकि लो कार्बोहाइड्रेट, लो प्रोटीन और लो लो कार्बोहाइड्रेट लो प्रोटीन मधुमेह में दी जाती है, लो प्रोटीन पीलिया में दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें याद रखना, और ब्लेंड डाइट किसमें, पेप्टिक अल्सर में दी जाती है ब्लेंड डाइट।
शाकाहारी आहार सामान्यतः कमी होती है, तो आपका याद रखना पूफा, फूफा, पूफा यानी आता है आपका, ये क्या है, बीस डिग्री टेम्परेचर पर रखे जाते हैं, जंतुजन्य होते हैं आहार, और इन्हें क्या बोला जाता है, संतृप्त संतृप्त वसीय अम्ल कहे जाते हैं, जबकि असंतृप्त वसीय अम्ल होते हैं मूफा, मूफा वर्ग के। नेक्स्ट चलते हैं, शिशु के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यक वसीय अम्ल है, तो वह आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इस बार भी पूछा गया था, तो वो हमारा है लीनोलिक अम्ल, ठीक है, लीनोलिक अम्ल। और दूसरा इसी के साथ जो अम्ल होता है वो हमारा एराकिलोनिक अम्ल, अगर ये ना मिले तो। बौद्धिक विरासतता किसकी कमी का लक्षण है, तो वो हमारा है आयोडीन की कमी का, क्योंकि कैल्शियम और फास्फोरस तो बने एक बन बन खाने में क्या है इनका योगदान है तथा खाने में टाइम लेती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, बौद्धिक विरासत किसकी बौद्धिक विकारता किसकी कमी का लक्षण है, तो वो हमारा होता है आयोडीन की कमी का लक्षण है, ठीक है। इसकी कमी से और क्या क्या हो जाता है, घेंघा हो जाता है, गर्भपात हो जाता है, ये याद रखिएगा। आपकी विकारता पूछा जा रहा है, बॉडी यानी मंदबुद्धि बच्चे, इस तरह से इसे समझ सकते हैं अगर क्वेश्चन को घुमाकर भी आ जाए। विटामिन डी का कौन सा प्रकार प्रकृति में नहीं पाया जाता है, तो आपका जो प्रकृति में नहीं है डी फोर नहीं पाया जाता है। पेलेग्रा नामक रोग निम्न में से किसकी कमी से होता है, तो वो हमारा है नियासिन यानी बी थ्री की कमी से होता है। आपका है एल, अल्फा टॉक्सिन पाए जाते हैं, तो वो पाए जाते हैं आपके मूंगफली में। अर्ध आवश्यक अमीनो अम्ल, तो ये यहाँ पे है अनावश्यक, दोनों एक हों, ठीक है। अना तो यहाँ पे आपको बस क्वेश्चन को याद रखना है, ये हम जब पार्टिसिपेट कराएँगे तो भी ध्यान और रखेंगे। अर्ध आवश्यक अमीनो अम्ल में आपको याद रखना आर्जिनिन, ठीक है, और आपका होता है स्ट्रीडिन, ये दो होते हैं। अमीनो अम्ल कितने होते हैं, बीस होते हैं टाइप में, याद रखिएगा। विटामिन जो लोहे के अवशोषण में सहायता करता है, तो लोहे के अवशोषण में सहायता कौन करता है, वो करता है विटामिन सी।
अंडे में ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बहुत पूछा गया है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख लेते हैं, अंडे में बायोटीन के साथ पाए जाने वाले प्रोटीन का नाम है तो आपका है एविडीन, ठीक है। तो I hope आज हमने क्या करा है कि पूरा Home Science का पेपर यानी Home Science के पूरे 120 क्वेश्चनों को कर लिया है, ठीक है। जीएस के क्वेश्चन हमसे रह गए, बट जीएस के क्वेश्चन हम जब कराएँगे जब आप कमेंट बॉक्स में कहेंगे कि ये भी करा दिए जाएँ, क्योंकि ये पेपर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता था। तो इसका लेवल जानना पहले इम्पोर्टेंट हो जाता है प्रैक्टिस से पहले, क्योंकि प्रैक्टिस से पहले अगर हमें एग्जाम का लेवल पता होगा तो हमारे भी जो तैयारी का डायरेक्शन होगा वो वही रखा जाएगा। तो हमने प्रैक्टिस पेपर दिखा दिया है, एग्जाम का पेपर दिखा दिया है, एग्जाम पैटर्न दिखा दिया है। तो I hope जब हम शुरुआत करेंगे तो आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सबको दीपावली की हाँ e learning with Heena ma'am channel की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं तथा आपके जीवन में भी इसी तरह क्या हो प्रकाश में बना रहे तथा आप रोज़ एक नई ऊंचाई को छुएं। इसी देह से आज का मोटिवेशन कोट जो आपको क्या करेगा, ऊर्जावान रखेगा तथा औरों से बेटर और अच्छा करने के लिए आपको प्रेरित करेगा, ठीक है। हो गया आगाज युद्ध का, युद्ध बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी। यानी युग बदल रहा है और युद्ध का आगाज भी हो चुका है, यानी आपके लिए फील्ड में एलटी ग्रेड आ चुकी है और ये भी एक तरह से आपका युद्ध क्षेत्र है, तो उसमें वही सफल हो पाएगा जो रोज़ कुछ ना कुछ पढ़ने की कोशिश करता रहेगा। तो आपके प्रैक्टिस सेट लगाने की तैयारी हो चुकी है, प्रैक्टिस सेट चलेंगे आपके सामने Home Science के। तो आपको बस क्या करना है कि अब तक आप अगर इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि जो प्रैक्टिस सेट आपको कराए जाएँगे उनके PDF आपको telegram channel पर लोड कर दी जाएगी। तो आंसर में किसी प्रकार की डिफिकल्टा नहीं आएगी, देख लीजिएगा, यानी आपको साथ के साथ क्वेश्चन आंसर की मिल जाया करेगी, तो कोई भी कंफ्यूजन भी नहीं रहेगा PDF के साथ ही। तो I hope अब तक के आज का सेशन आपको पसंद भी आया होगा। तो बस अब तक के लिए बस इतना ही। अगले नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे Home Science के प्रैक्टिस सेट के साथ। तो जय हिंद, जय भारत।